Hello friends, welcome to infertility solutions. तो आज हम बात करने वाले हैं ovulation एंड ovulation symptoms, मतलब ovulation के क्या लक्षण हो सकते हैं। और सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ovulation होता क्या है। तो ovulation एक ऐसी प्रोसेस है हमारे बॉडी में होती है कि पीरियड के तेरहवें या चौदहवें दिन, मतलब अगर आप, आपका साइकिल अट्ठाईस दिन का है, अगर ये रेगुलर साइकिल है तो अट्ठाईस माइनस फोर्टीन जो भी नंबर आता है उस फोर्टीन नंबर पे आपका ovulation होता है। ovulation होता है मतलब जो भी अंडा जो फुल मैच्योर्ड हुआ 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 होता है वो एक बाहर आता है और वो फूटता है। ओके, तो ये अंडा फूटता है और ये फीमेल के बॉडी में ट्वेंटी फोर आवर्स या एक दिन, एक या दो दिन के लिए ये जीवित रहता है और ये आ, एक हेल्दी स्पर्म का वेट करता है ताकि वहाँ आके फर्टिलाइजेशन हो सके और फलन हो सके और ये एम्ब्रियो बन सके उसका। तो ये जो पूरी प्रोसेस है ये इसे हम ovulation बोलते हैं। तो ovulation के Symptoms भी आ, दिखते हैं, कई कई महिला में दिखते हैं, कई कई महिला में नहीं दिखते। पर अगर हम हमारी बॉडी को पूरा ऑब्जर्व करें तो ये Symptoms दिखते हैं। तो आज हम वही बात करने वाले कि ovulation के Symptoms होते क्या है। तो आ, अगर ट्वेंटी एट डेज़ का साइकिल है तो रफली हमारा ovulation इलेवन पीरियड के इलेवन या ट्वेल्थ डे से स्टार्ट होके फिफ्टीन डे के बीच में हो सकता है। It's it's not कि it's not like that कि ये वही डेट पे हो जाएगा, ये रफली कभी भी हो सकता है। ओके, तो ये ovulation होने के एक या दो दिन पहले से ही हमें उसके Symptoms दिखाई देते हैं बॉडी में। तो ये Symptoms ये रहते हैं कि हमारा फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है। ओके, हमारा जो बेसल बॉडी टेम्परेचर है थोड़ा सा एक एक हाथ डिग्री से वो बढ़ जाता है। ये एक Symptoms माना जाता है ovulation का। सेकंड Symptoms of ovulation ये है कि वो बहुत इम्पोर्टेंट है। एक्चुअली हमारे वुमेंस के शरीर में काफ़ी तरह के डिस्चार्ज हमें दिखाई देते हैं throughout our period cycle.
तो कभी-कभी डिस्चार्ज आपने देखा देखे होगी, कभी-कभी आपको फेविकॉल जैसा डिस्चार्ज आता है वजाइना से, कभी-कभी बहुत वाटरी मिल्की टाइप वाटरी आता है, कभी-कभी स्टिकी आता है। तो ये जो भी है ये मतलब पूरा साइकिल के अनुसार ये डिस्चार्ज आता है, आते हैं। अगर आप ovulation के पीरियड में आ चुके हो तो आपका डिस्चार्ज बहुत स्टिकी, स्लाइमी और क्लियर वाटरी हो, हो सकता है। लाइक आप, आपने कभी उंगलियों में वो डिस्चार्ज लिया, अगर आपने वो दो, दो उंगली स्प्रेड की तो वो एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा। अगर ये आपको दिखाई दिया लाइक रॉ एग के जैसा, तो ये ovulation का डिस्चार्ज होता है। ovulation का डिस्चार्ज होता है मतलब आप ovulation अब भी आपका होने वाला है। So this is right time to have relation with your partner, ऐसा संकेत ये देता है। मतलब आप फर्टाइल विंडो में आ गए हो, ये आपका सही टाइम है फिजिकल रिलेशन बनाने का। तो ये हुआ एक अनदर सिम्टम। और दूसरा एक सिम्टम आता है कि आपके जो ब्रेस्ट में चेंजेस आपको दिखाई देते हैं, लाइक, लाइक आपके ब्रेस्ट में भारीपन आ जाता है, कभी-कभी टेंडरनेस आ जाता है। So this is also one of the symptom of ovulation. और another symptom of, of, of ovulation वो ए, ये है कि uh, ये सभी महिलाओं में नहीं दिखता, पर कई कई महिलाओं में ovulation स्पॉटिंग भी दिखती है। Ovulation स्पॉटिंग मतलब अ, हमारे ovulation के दो दिन पहले हमें एक स्लाइमी सा मैंने जो बताया वो जैसा डिस्चार्ज आता है रॉ एग जैसा, और उसमें उस डिस्चार्ज में एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर और बहुत कम मात्रा में ब्लड दिखाई देता है हमें। तो ये जो रहता है डिस्चार्ज, हम, हमें उसे, हम उसे स्पॉटिंग बोलते हैं, ovulation स्पॉटिंग बोलते हैं। और जब वो अंडा अंडाशय से फूटने वाला रहता है तो इसलिए वो, अम, ब्लड थोड़ा सा बाहर आ जाता है। So this is also one of the symptom of ovulation. Ovulation होना ये बहुत ज़रूरी है बॉडी में वुमन के, ताकि ovulation हुआ तो ही अंडा बाहर आ जाएगा रप्चर होके और हेल्दी स्पर्म उसे मिलेगा, and then and then fertilization will be happen there. Fertilization हुआ तो इम्प्लांटेशन हो जाएगा और मतलब एक जीव आपके बॉडी में आएगा बेबी के रूप में। तो ये ovulation कई कई महिला में ovulation के बहुत इश्यू रहते हैं, होता नहीं है।
आप सही प्रकार का खाना लीजिए, एक्सरसाइज करिए, ovulation हो जाएगा, आपके सभी हार्मोनल इम्बैलेंस के प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you.